प्रधान मंतरी को एक ही दिनों में सेकड़ों फैसले लेने होते हैं विज्यान से संबंदित, अर्थवेवस्था से संबंदित अगर प्रधान मंतरी पढ़े लिखे नहीं होंगे तो यह अफसर आके तरह तरह के किसम किसम के लोग आके उनको बहला के कहीं भी दस्खत करवा के ले जाएंगे कहीं भी कुछ भी पास करवा के ले जाएंगे अगर पढ़े लिखे प्रधान मंतरी होते तो GST ठीक से देश के अंदर लागू होता किसानों के तीन काले कानून लागू किये गए जिस तरह से वो कानून लाए गए बिना लोगों से पूछे बिना बातचीत किये यह समझ में नहीं आता कि किसने जाके प्रधान मंतरी जी के कान भरे और उन्होंने वो कानून पास कर दिया अंत पंत में एक साल के बाद वो तीनों कानून वापस लेने पड़े विशय जिसको लेकर एक बार फिर उनको गुजरात में कोट से फटकार लगी है जो कि उनकी प्रवित्तिक्या नुरूप भी है यह ऐसे व्यक्ति हैं जो एक नहीं अनेक बार कोट के द्वारा डांट फटकार पा चुके हैं माफी मांग चुके हैं इसलिए विशय प्रधान मंत्री जी की डिगरी का नहीं था विशय तो इनके भरष्टा चार का था रात हाई कोट का कल ओडर आया कि देश के लोग जो हैं वो प्रधान मंत्री जी की एजुकेशनल कॉलिफिकेशन के बारे में जानकारी नहीं ले सकते इससे पूरा देश एक तरह से स्तब्ध है क्योंकि हम लोग जनतंत्र में रहते हैं और जनतंत्र के अंदर तो प्रश्ण पूछने की और जानकारी मांगने की आजादी होनी चाहिए किसी का भी कम पढ़ा लिखा कोई गुनाह नहीं है किसी का भी अनपढ़ होना कोई गुनाह नहीं है कोई पाप नहीं है हमारे देश में इतनी गरीबी है अपने घर की परिस्थितियों की वज़े से अपने घर की हालात की वज़े से बहुत लोग ऐसे हैं जो नहीं पड़ पाते जिनको पूरी अच्छी चन्हीं मिल पाती मैंने ये जानकारी क्यों मांगी हमारे देश को आजाद हुए 75 साल हो गए इन 75 सालों में देश उतनी तरक्की नहीं कर पाया जितनी तरक्की करनी चाहिए थी आज लोगों में बहुत ज़ादा बेचैनी हैं लोग बहुत तेजी से तरक्की चाहते हैं हम 21 सदी में रह रहे हैं 21 सदी का भारत 21 सदी का युवा बहुत एस्पिरेशनल है वो बहुत तेजी से तरक्की चाहता है रोजगार चाहता है महंगाई से छुटकारा चाहता है वो चाहता है कि भारत तेजी से तरक्की करे ऐसे में देश के प्रधानमंतरी का पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी है पर जब हम देखते हैं कि प्रधानमंतरी मोदी जी के हर दूसरे तीसरे दिन कुछ ऐसे बयान आते हैं जो देश को विचलित कर देते हैं जैसे एक उनका बयान आया कि नाली में से जो गैस निकलती है उस गैस से चाई बनाई जा सकती है मतलब उस गैस को एनरजी के रूप में इस्तिमाल करके उससे चाई बनाई जा सकती है कोई भी जानकार आदमी पढ़ा लिखा आदमी इस किसम की बात नहीं करेगा एक उनका बयान आया कि अगर किसी दिन बारिश हो रही है और बादल है तो बादलों के पीछे हवाई जाज जो है उसको राडार नहीं पकड़ पाएगा ये तो जिसने भी सुना उसे ही लगा कि ये क्या बात कर रहे हैं आर्मी के लोगों ने फौज के लोगों ने एर फोर्स के लोगों ने बच्चों ने पढ़ने वाले बच्चों ने युवाओं ने जब ये बात सुनी तो उन्हें बड़ा अटपटा सा लगा उससे ऐसे लगता है कि उनका विज्ञान के बारे में, साइंस के बारे में कितनी कम जानकारी है Canada गए वो Canada में उनों ने कुछ वो कहनी की कोशिछ कर रहे थे A, plus B, square, whole square, bracket square लेकिन वो क्या कहना चारहे थे, किसी को समझ नहीं आया पूरी दुनिया उस टाइम प्रधानमंत्री जी को देख रही थी पूरी दुनिया के सामने देशवासी एक तरह से बड़े embarrassing फील कर रहे थे एक और में देख रहा था प्रधानमंत्री मोदी जी बच्चों को address कर रहे है बच्चों को वो बता रहे थे कि कैसे climate change जो है वो ऐसा कुछ नहीं है कोई climate change नहीं है अब climate change global climate change global warming जो है ये बहुत बड़ा सक्तिय है ये पूरी दुनिया मानती है पूरी दुनिया के अंदर इस पे खूब काम चल रहा है अगर हमारे देश के प्रधानमंत्री कि ऐसी बात करेंगे कि climate change कुछ नहीं है global warming कुछ नहीं है तो फिर तो उसके उपर हम action भी कैसे ले पाएंगे और मैं देख रहा था उसमें जो बच्चे सुन रहे थे वो दभी जबान में हस रहे थे ऐसे में ये संदे होता है और ये प्रश्ण उठता है कि क्या हमारे देश के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे हैं और कितने पढ़े लिखे हैं प्रधानमंत्री जी के कुछ वीडियो हमने देखे एक भाशन में वो कह रहे हैं कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं गाउं के स्कूल गया था, उससे जादा मेरी कोई पढ़ाई नहीं हुई है प्रधानमंत्री का पढ़ा लिखा होना क्यों जरूरी है? प्रधानमंत्री को एक ही दिनों में सेकड़ों फैसले लेने होते हैं विज्ञान से संबंदित, अर्थवेवस्था से संबंदित, अगर प्रधानमंत्री पढ़े लिखे नहीं होंगे तो ये अफसर आके, तरह तरह के किसम किसम के लोग आके उनको बहला के कहीं भी दस्खत करवा के ले जाएंगे, कहीं भी कुछ भी पास करवा के ले जाएंगे जैसे नोटबंदी हुआ, नोटबंदी से देश को बहुत खामियाजा बोगतना पड़ा नोटबंदी से देश एक तरह से दस साल पीछे चला गया इतना ज़्यादा नोटबंदी से पूरी देश की अर्थेवस्था को नुपसान हुआ अगर देश के प्रधानमंतरी पड़े लिखे होते तो कभी किसी हालत में नोटबंदी न करते जी एस्टी लागू किया गया, जी एस्टी बहुत अच्छा कॉंसेप्ट था लेकिन जिस तरह से लागू किया गया, इसने पूरी अर्थेवस्था का बिड़ा गर्थ कर दिया आज अगर पड़े लिखे प्रधानमंतरी होते तो जी एस्टी ठीक से देश के अंदर लागू होता किसानों के तीन काले कानून लागू किये गए जिस तरह से वो कानून लाए गए बिना लोगों से पूछे बिना बातचीत किये ये समझ में नहीं आता कि किसने जाके प्रधानमंतरी जी के कान भरे और उन्होंने वो कानून पास कर दिया अंत पंत में एक साल के बाद वो तीनों कानून वापस लेने पड़े तो इस तरह से कोई भी व्यक्ती जाके प्रधानमंतरी जी को बेकूफ बना सकता है अगर प्रधानमंतरी जी पढ़े लिखे नहीं होंगे पिछले कुछ वर्षों के अंदर साथ हजार स्कूल देश के अंदर बंद कर दिये गए देश की अबादी एक तरफ बढ़ रही है स्कूल तो बढ़ने चाहिए थे लेकिन साथ हजार स्कूल बंद कर दिये गए इसका मतलब देश में शिक्षा को तवजू नहीं दी जारी जो तवजू दी जानी चाहिए एक अंपढ़ देश कैसे तरक्षी करेगा हाइकोट के ओडर ने प्रधानमंत्री जी की शिक्षा को लेके जो संशय था वो और बढ़ा दिया है इस बात का लोगों को जवाब नहीं मिल पाया कि प्रधानमंत्री जी कितने पढ़े लिखे हैं कुछ डिगरी इधर उदर एक दिन अमिद्शा जी ने भी प्रेस कांफरेंस करके कुछ वर्ष पहले डिगरी दिखाई थी अगर डिगरी है और वो सही है तो डिगरी दिखाई क्यों दे क्यों नहीं जा रही गुजरात विश्व विद्याले अदिली विश्व विद्याले डिग्री क्यों नहीं दे रहे उनकी जानकारी क्यों नहीं दे रहे तो लोगों के मन में दो ही आंसर है क्यों नहीं दे रहे एक ही हो सकता इसलिए नहीं दे रहे क्योंकि यह हैंकार है और दूसरा प्रशन जनता के मन में ये उठ रहा है कि डिग्री इसलिए नहीं दे रहे क्योंकि डिग्री हो सकता है फरजी हो डिग्री हो सकता है नकली हो तो ये जनता के मन में कल के ओर्डर के बाद बहुत सारे अफवाहों का बाजार गारा में बहुत सारे प्रश्न खड़े हो रहे हैं और ये नहीं समझ में आता कि अगर प्रधान मंत्री जी दिल्ली विश्व विद्याले से पढ़े गुजरात विश्व विश्व विद्याले से पढ़े तो गुजरात विश्व विश्व विद्याले को तो सलिबरेट करना चीए कि हमारा लड़का जो है वे देश का प्रधान मंतरी पढ़े लिखे होने चाहिए Does India need an educated PM आप अगर कोई company चलाते हैं और अपनी company के लिए कोई manager hire करते हैं तब भी उसमें लिखते हैं कि ये शुब MBA qualification लिखते हैं तो क्या देश को चलाने वाले सबसे बड़े manager पड़े लिखे होने चाहिए या नहीं होने चाहिए अगर आपके कोई प्रश्ण है तो ये एक important प्रश्ण है सारे देश के सामने एहम प्रश्ण है आज भारत बहुत जबर्दस तरीके से तरक्की कर सकता है एकिस्वे सदी का भारत क्या एकिस्वे सदी के भारत के प्रधान मंत्री पड़े लिखे होने चाहिए की नहीं होने चाहिए ये प्रश्ण है और ये एक बहुत एहम प्रश्ण अब यह तथ्यों के साथ सामने आ रहा है कि सिर्फ श्री मनीश सिसूदिया नहीं बलके आमार्णी पार्टी के अन्यान लोग भी इस प्रकार से भरष्टाचार के द्वारा ये शराब नीती को प्रभावित करने के लिए जुम्मेदार थे अब जो अपने को कट्टर इमानदार कहते थे वो अब भरष्टतम भरष्ट सिद्ध ह होते जा रहे हैं इसलिए कोई न कोई तो स्वांग रच नहीं है इसलिए यह विशय जिसको लेकर एक बार फिर उनको गुजरात में कोट से फटकार लगी है जो कि उनकी प्रभितिक्या नुरूप भी है ये ऐसे व्यक्ति हैं जो एक नहीं अनेक बार कोट के द्वारा डां ही मांग चुके हैं इसलिए विशय प्रधान मंत्री जी की डिगरी का नहीं था विशय तो इनके भरष्टाचार का था ये उसके ओट में उसे छुपाना चाहते थे और इसलिए ये इस प्रकार का स्वांग रचना की जो चीज पब्लिक डोमेन में है जो चीज उन्वस्टी की website पे है उसे मांगने के लिए court में जाना तो इस सिर्फ court का समय बरबाद करना ही नहीं मैं court का observation आपके सामने पुनह उसका mention कर रहा हूं further despite the degree in question being put on the website of the Petitioner University for all to see despite this fact being made expressively clear with precision in the pleading before the court and despite the respondent never disputing the degree in question either during the pendency of these proceedings or even during the final hearing यानि जब यहां प्रक्रिया नियाह मिले चल रही थी ना आपने कभी उस विशे का संग्यान लिया ना कोई आपती दर्ज की और ना अंतिम निर्णे के समय किसी प्रकार की आपती दर्ज की and the respondent number two has persisted with the matter this is one more reason to impose cost on the petition इसका मत्तब यह हो गया कि आपने सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ अदालत का वक्त जाया करने के लिए संबैदानिक उपकरणों को दुरुप्योग करने की दृष्टी से आपने एक काम किया मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि आम आदमी पार्टी वो पार्टी है जिसने अधुद पॉलिसी नी थी एक बोतल के बदले एक बोतल फ्री एक नॉर्मल कहावत ने प्रेवक होता है न कि फ्री की रेवड़ी पर यहां सबस्यादा फ्री की रेवड़ी बेवड़ों को मिली थी एक पाववे के बदले एक पाववा फ्री और जब ज़्यादा पी लेता है आदमी तो मानसिक संतुननक हो जाता है